नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online ADDA for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो वन बाय वन सारी अपडेट हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही शेयर करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। लाइक का बटन अवश्य दबा देना, साथ में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
आगे बढ़ने से पहले अगर आप सीटेट 2021 की प्रिपरेशन करें तो मार्केट में आप सभी के लिए आ चुकी है चक्षु प्रकाशन की बेस्ट बुक, जिनके थ्रू आप सभी अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट कर सकते हैं। सीटेट 2021 के अनुसार सीटेट का पैटर्न में बदलाव किया गया है और ये पहली ऐसी पुस्तक है जिसके अंदर सीटेट के नए पैटर्न पर आधारित इन पुस्तकों को तैयार किया गया है। इन बुक की खास बात यह है कि इसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ साथ आपको इसमें मिलते हैं नए पैटर्न पर आधारित क्वेश्चन, जिससे कि पेपर कहीं से भी निकले आपकी प्रिपरेशन हमेशा की तरह बेस्ट होगी। इसीलिए इस बुक को आप सभी परचेस करें, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया है, या फिर ऑफलाइन मार्केट से भी आप सभी परचेस कर सकते हैं। इस बुक के अंदर आपको थ्योरी के साथ साथ स्मरणीय तथ्य भी मिलेंगे, साथ में डिटेल आंसर की भी आपको देखने के लिए मिलेगी, जिससे कि आपको क्वेश्चन याद करने में आसानी होगी। इस बुक के अलावा आप सभी इनकी सब्जेक्ट वाइज पुस्तक को भी परचेस कर सकते हैं, जो कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सभी पुस्तक का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया है, अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से आप सभी ले सकते हैं। साथ में आप सभी इन पुस्तक को अपनी नजदीकी स्टोर से जाकर भी परचेस कर सकते हैं। तो अभी परचेस करें और अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करें चक्षु की बेस्ट बुक के साथ।
उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत सारी ऐसी भर्तियां होती हैं जो कि आप सभी की कोर्ट में चली जाती हैं, चाहे वो शिक्षक भर्ती हो या फिर अगर बात करें शिक्षक पात्रता परीक्षा जैसे कि यूपीटीईटी। जैसा कि आप जानते हैं कि हाल ही में उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा का NOTIFICATION जारी हुआ है, जिसमें आपके आवेदन 7 अक्टूबर से देखने के लिए मिलेंगे और उसके बाद में आपकी जो परीक्षा होगी वो 28 नवंबर 2021 को करवाई जाएगी। लेकिन एक बार फिर से मामला न्यायालय में गया है जो कि संबंधित है यूपीटीईटी को लेकर। अब ऐसे में अगर बात की जाए, हाईकोर्ट की तरफ से सरकार से जवाब मांगा गया है यूपीटीईटी के बारे में। मामला क्या है मैं आपको बता दूं तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि हाईकोर्ट ने सरकार से पूछा है कि जो टीईटी की वैलिडिटी वो कब तक के लिए मान्य है। शिक्षक पात्रता परीक्षा प्रमाण पत्र को लेकर पूरे जीवन भर के मान्य करने के लिए जो याचिका है वो दाखिल की गई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के अंदर प्रदेश सरकार से पूछा गया है कि जो प्रमाण पत्र की वैधता है वो कितने दिनों के लिए है और कब तक के लिए वो मान्य है। ऐसे में आप सभी जानते हैं कि 18 अक्टूबर को राज्य सरकार की ओर से एनसीटीई को इस मामले में जानकारी उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया था। उसी को लेकर सुशील कुमार ने एक याचिका दाखिल कर दी है। हालांकि याचिका दाखिल क्यों की गई ये तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि एनसीटीई की ओर से पहले सीटेट को वैलिडिटी किया गया था, ठीक है, उसके बाद में यूपीटीईटी को लेकर प्रदेश सरकार की तरफ से कर दिया गया। इसके बारे में पीएनबी की तरफ से आधिकारिक आदेश भी जारी कर दिया है। आज भी छात्र मुझसे पूछते हैं कि सर हमारा 2011 का है, चाहे आपका 2015 का हो या फिर 2011 का हो, 2011 के बाद से सभी जो टीईटी आपके हैं वो वैलिड कर दिए गए लाइफ टाइम के लिए, चाहे वो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा हो या फिर केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा मतलब कि सीटेट या फिर UPTET.
अब ऐसे में इस याचिका के अंदर जानकारी मांगी गई है। उस अभ्यर्थी की तरफ से बताया जा रहा है कि उन्होंने जो अपना टीईटी यहाँ पास किया था वो 2011 का है, तो क्या वो वैलिड होगा कि नहीं होगा, या फिर इसके बारे में जो भी जानकारी वो प्रदेश सरकार की तरफ से दी जाए। इसी को लेकर यहाँ पे जानकारी प्रदेश सरकार की तरफ से हाईकोर्ट ने मांगी है। अब ऐसे में यहाँ पे जो भी जानकारी मिलेगी आपको बता दी जाएगी, लेकिन ये तो पूरा 100% तय है कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा लाइफ टाइम वैलिड हो चुकी है। इसके बारे में शासन आदेश भी जारी कर दिया गया है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर। AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती की परीक्षा आप सभी जानते हैं कि 17 अक्टूबर 2021 को होने वाली है। पहले ये परीक्षा अप्रैल में होनी थी, लेकिन चुनाव के चलते या फिर अगर बात करें कोरोना के चलते जैसे तैसे अक्टूबर के अंदर परीक्षा की तारीख फाइनल हुई है। परीक्षा की तारीख नज़दीक आ रही है, उससे पहले हाईकोर्ट में मामला चला गया है जो कि संबंधित है 50% को लेकर। डबल बेंच की ओर से इस मामले को सुनते हुए छात्रों के हक में कहीं ना कहीं जानकारी देखने के लिए मिल रही है अभी तक। बाकी जब सरकार का फैसला होगा, सरकार की तरफ से यहाँ जवाब दाखिल किया जाएगा, उसके बाद क्या होगा वो एक अलग चीज़ है। AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि 50% के अंदर अनिवार्य कर दिया गया था और ऐसे में 50% ना होने की वजह से उनको आवेदन करने का मौका नहीं मिला। पीएनबी की ओर से उनकी तरफ से यहाँ पे आदेशित भी किया गया था कि अगर 50% वाले अभ्यर्थी आवेदन करते हैं तो उनके आवेदन फॉर्म को निरस्त कर दिया जाएगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट की माने या फिर एनसीटीई की माने तो उन्होंने 50% की वैधता को ख़त्म भी कर दिया था। मैंने कई वीडियोज़ के माध्यम से आपको जानकारी भी दी थी। अब उन्हीं ऑर्डर्स को लेकर हाई कोर्ट के अंदर याचिका दाखिल कर दी गई, तो डबल बेंच की ओर से यहाँ पे आदेश दिया गया है। जैसा कि मैंने कल देर रात को एक वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दी थी, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप सभी नहीं देख पाए होंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लेट मैंने डाला था। तो यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि नीरज कुमार एंड अदर्स की जो याचिका दाखिल की गई थी उसके क्रम में आप सभी के सामने जानकारी मिलती है कि जो प्रेजेंट पिटीशन के अंदर इसको यहाँ पे अप्लाई किया जा सकता है कि नहीं। साथ में नीचे लिखा है कि petitioner can be permitted to apply to appear. अब ऐसे में आप सभी यहाँ से समझ पा रहे हैं कि इन छात्रों को यहाँ पे परमिट किया जा सकता है इस जजमेंट के आधार पर। फिलहाल प्रदेश सरकार को समय दिया गया है 3 दिन का, मतलब कि 30 सितंबर 2021 को यहाँ पर जवाब को दाखिल करना है। 30 तारीख को ये फैसला काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। इस सुनवाई के अंदर ज़्यादा समय नहीं लगेगा, डबल बेंच के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 दिन का समय लगता है। हाई कोर्ट की ओर से यहाँ पर जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि संविधान के आर्टिकल 14 और 16 का यहाँ पे वायलेशन पाई गई है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट के आदेश के खिलाफ यहाँ पे जो NOTIFICATION है वो सरकार ने जारी किया है, जो कि 50% वाले अभ्यर्थियों का है। फिलहाल इसको लेकर सरकार जवाब दाखिल करे और उसके बाद में यहाँ पे जो आपको फैसला है वो देखने के लिए मिलेगा। काफ़ी महत्वपूर्ण आपको जो सुनवाई वो 30 तारीख को होने वाली है AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के बारे में। अब क्या होगा क्या नहीं इसके बारे में इंतजार करें, लेकिन कहीं ना कहीं परीक्षा से पहले एक नया मोड़ आता हुआ दिखाई दे रहा है। अंतिम समय परीक्षा को लेकर है, अगर कुछ बदलाव होता है तो काफ़ी कुछ ऊपर नीचे हो सकता है।
बाकी इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके अवश्य बताएं, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे थे जो कि 50% ना होने की वजह से आवेदन नहीं कर पाए थे। अगर ऐसा होता तो उनको बीएड ही नहीं करवाना चाहिए, जिससे कि उन छात्रों को यहाँ पर जब परीक्षा ही नहीं देनी है, लिखित परीक्षा के अंदर बैठने का मौका ही नहीं मिलेगा, तो वैसे ही कॉम्पिटिशन कम हो जाएगा। बाकी अगर उनसे बीएड करवाया गया तो इसके बारे में सरकार को विचार करना चाहिए था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट और एनसीटीई की तरफ से यहाँ पर रूल बनाए गए थे। रूल मेकिंग अथॉरिटी किसके पास है? एनसीटीई के पास। उन्होंने 50% को ख़त्म कर दिया था। फिलहाल हाई कोर्ट की तरफ से जवाब मांगा गया है, सरकार जवाब देगी और जो भी फैसला होगा वो आप सभी को बता दिया जाएगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर आने वाली नई TGT PGT शिक्षक भर्ती को लेकर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि काफ़ी लंबे समय से टीजीटी और पीजीटी शिक्षक भर्ती का इंतजार किया जा रहा है। सरकार की ओर से हाल ही में पंद्रह हज़ार पदों पर जब शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था, इससे पहले उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सामने लगभग चालीस हज़ार पदों का जो अधियाचन है वो मिला था। अब इन चालीस हज़ार पदों में से जब टास्क फोर्स का गठन किया गया तो सिर्फ पंद्रह हज़ार पदों पर नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ। इसी बीच सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आदेशित किया गया कि तदर्थ शिक्षकों की जितने भी यहाँ पे पद हैं उनको निरस्त किया जाए और यहाँ पे रिक्रूटमेंट के माध्यम से उनको मौका देते हुए एक आगामी समय के अंदर एक मौका मिल जाए, साथ में जितने पद खाली हैं उनके उनको यहाँ पे प्रतियोगी छात्रों को चयन कर लिया जाए। फिलहाल जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर काफ़ी बड़ी संख्या के अंदर पद खाली हैं। मुख्यमंत्री योगी की तरफ से समय समय पर सत्ताईस हज़ार टीजीटी और पीजीटी की जानकारी दी गई थी। इसी को लेकर बहुत सारे छात्रों की तरफ से लगातार पूछा जाता है कि सर आगामी समय के अंदर सत्ताईस हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा, क्योंकि लगातार छात्रों की ओर से धरना प्रदर्शन भी दिया जा रहा है कि आगामी समय के अंदर जल्द भर्ती का विज्ञापन जारी हो। तो उसी क्रम में सत्ताईस हज़ार की नई टीजीटी और पीजीटी भर्ती को लेकर जो जानकारी है वो मिल रही है कि चयन बोर्ड की ओर से आगामी एक हफ्ते के अंदर यहाँ से जो पोर्टल है वो खोला जाएगा। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से पहले टीजीटी 2021 के परिणाम को घोषित करने का प्रयास किया जा रहा है। जैसे ही यहाँ पे इन दोनों के परिणाम घोषित होते हैं उसके बाद से उनकी तरफ से पोर्टल को खोला जाएगा। टोटल प्रदेश के अंदर कितने पद खाली हैं इसको लेकर एक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और इस नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों को जानकारी दी जाएगी कि वो सभी जानकारी दें कि उनके प्रदेश के अंदर शिक्षकों के कितने पद खाली हैं छात्र शिक्षक अनुपात के आधार पर। और उसके बाद में आगामी समय के अंदर आपको जो प्रक्रिया है वो देखने के लिए मिलेगी। जितने भी पद खाली होंगे उसके बाद में जो संस्तुति के लिए शासन को भेजा जाएगा और वहाँ से फैसला होगा। मतलब कि सत्ताईस हज़ार वैकेंसी को लेकर छात्रों को थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। पहले यहाँ पे चयन बोर्ड की ओर से अधियाचन मांगे जाएंगे और जैसे ही चयन बोर्ड के पास में अधियाचन प्राप्त होते हैं उसके बाद में संस्तुति के लिए शासन को भेजा जाएगा। तो यहाँ से जल्द आपको एक भर्ती तो देखने के लिए मिलेगी, लेकिन वो कब तक आएगी इसके बारे में अभी कोई संभावित तारीखें कह पाना मुश्किल है, क्योंकि चयन बोर्ड का कार्य आप सभी जानते हैं, वो कहते एक हफ्ता लेकिन कहते तीन हफ्ते बाद हैं। अब इंतजार कर लीजिए, जो भी जानकारी निकलेगी आप सभी को बता दी जाएगी। सत्ताईस हज़ार TGT PGT को लेकर जो छात्र इंतजार कर रहे हैं वो अपनी प्रिपरेशन को करते रहें। आगामी समय के अंदर प्राइमरी के अंदर ही वैकेंसी आने की संभावना है, तो वहीं दूसरी तरफ टीजीटी की प्रिपरेशन करते रहिए। जैसे ही यहाँ से कोई और अपडेट निकलेगी आप सभी को दे दी जाएगी। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर प्री प्राइमरी शिक्षकों के बारे में। शिक्षक कहें या फिर स्कूल कहें, स्कूलों के अंदर पढ़ाने के लिए जिनको रखा जाता है वैसे तो उनको शिक्षक ही कहा जाता है। हालांकि इसको लेकर मैंने कई बार आप सभी को जानकारी दी है, जैसा कि आप सभी यहाँ पे भी देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर लगभग 1.23 लाख के आसपास जो नियुक्तियाँ हैं वो की जाएंगी। उसी को लेकर आप सभी के सामने यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगा कि आंगनबाड़ी के अंदर प्री प्राइमरी की अगर बात की जाए तो यहाँ पे प्री प्राइमरी को यहाँ पे पहचान दी जाएगी आंगनबाड़ी के तौर पे। जैसा कि आप सभी देख पाए कि नई शिक्षा नीति के अनुसार कार्य किया जा रहा है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को स्मार्टफोन लेस किया जा रहा है सरकार की ओर से, जैसा कि आप सभी को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। स्मार्टफोन दिए गए हैं कल की तारीख में। मुख्यमंत्री योगी ने यहाँ पर जानकारी दी कि बच्चों और साथ में महिलाओं के बीच में बेहतर स्वास्थ्य सतत निगरानी के लिए उद्देश्य से मंगलवार को आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के स्मार्टफोन और साथ ही अगर बात करें इन्फोमीटर को लैस करते हुए यहाँ पर योजना का शुभारंभ किया गया। उन्होंने प्रतीकात्मक अगर बात करें 20 आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को स्मार्टफोन वितरित किया और 10 आंगनबाड़ी केंद्रों की अगर बात करें नवजात बच्चों को यहाँ से वजन मापने के लिए वृद्धि निगरानी पत्र, साथ ही अगर बात करें इन्फोटोमीटर को यहाँ पर वितरण किया। इस दौरान अगर बात की जाए उन्होंने प्री प्राइमरी स्कूलों के तौर पर अलग से पहचान दी जाएगी, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं। अगर हम बात करें लगभग ही मैंने कल भी आपको बताया था, यहाँ पर भी आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि प्री प्राइमरी स्कूलों के अंदर पढ़ाने के लिए, यहाँ पे लिखा है पढ़ाने के लिए, एनसीटी के बिल्कुल खिलाफ है, मैंने कई बार जानकारी दे दी है। यहाँ पे लिखा है कि पढ़ाने के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को यहाँ पर ट्रेनिंग दी जा चुकी है। लगभग नब्बे हज़ार के आसपास को ट्रेनिंग मिल चुकी है, बाकी तीस हज़ार को मिल जाएगी आगामी समय के अंदर। जोड़ करके देखें तो आप सभी के सामने एक लाख बीस हज़ार का आंकड़ा देखने के लिए मिलता है। फिलहाल जैसा कि मैंने कई बार आप सभी को बताया कि अगर बात की जाए प्री प्राइमरी के लिए तो अलग से यहाँ पे एक डिप्लोमा करवाया जाता है, टीईटी भी यहाँ पे देखने के लिए मिलता है और भी तमाम जानकारियाँ होती हैं एनसीटीई की ओर से। फिलहाल प्रदेश सरकार की ओर से जो किया जा रहा है वो आप सभी के सामने है। आगामी समय के अंदर कब तक यहाँ पर स्थायी शिक्षक देखने के लिए मिलेंगे इसको लेकर भी इंतजार होगा। यहाँ पर प्रदेश सरकार की ओर से प्री प्राइमरी स्कूलों को लेकर शुरुआत कर दी गई है, जिसके अंदर लगभग एक लाख बीस हजार के आसपास आंगनबाड़ी कार्यकर्ती पढ़ाने के लिए रखी जाएंगी। वहीं दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि सबसे पहली अपडेट थी लेकिन थोड़ी सी पीछे रह गई क्योंकि गलती से वो निकल गई। पाँच सौ छियानवे पदों पर शिक्षकों की भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। उसके बाद में हम बात करेंगे पीएनपी की एक और परीक्षा का पेपर आउट हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि पाँच सौ छियानवे शिक्षकों की भर्ती के लिए जो आवेदन है वो मांगे गए हैं। इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय शिक्षक भर्ती के लिए मंगलवार को विस्तृत विज्ञापन जारी कर दिया गया है। अभ्यर्थी ईवी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं। अंतिम तिथि की अगर बात की जाए तो 27 अक्टूबर तय की गई है। विश्वविद्यालय के चारों संकायों के शिक्षकों के आधे से अधिक पद खाली पड़े हुए हैं। तीन बार विज्ञापन जारी होने के बावजूद भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी।
उसी को लेकर एक बार फिर से पाँच सौ छियानवे पदों पर भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ बात करें पीएनबी की ओर से लगातार एक के बाद एक नए रिकॉर्ड बनाए जा रहे हैं। जैसा कि आप सभी को याद होगा कि पीएनबी की ओर से बहुत सारी परीक्षाएं एक साल के अंदर करवाई जाती हैं, क्योंकि डीएलएड भी उनकी तरफ से करवाया जाता है तो उनकी सेमेस्टर परीक्षाएं भी आपको देखने के लिए मिलती हैं, शिक्षक भर्ती की परीक्षाएं भी आपको देखने के लिए मिलती हैं। लेकिन इन सब के बीच में दो चीज़ कॉमन होती हैं कि ये करवाई जाती पीएनबी की तरफ से पहला, और दूसरा सबसे बड़ा ये है कि परीक्षा के अंदर पेपर लीक जैसे मामले सामने आते हैं। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि मथुरा के अंदर डीएलएड परीक्षा शुरू होने से पहले ही व्हाट्सएप पर आगे प्रश्न। डीएलएड के चौथे प्रश्न पत्र की अगर बात की जाए तो चौथे सेमेस्टर को लेकर गणित परीक्षा के जो प्रश्न पत्र है वो आपको पहले से ही व्हाट्सएप में देखने के लिए मिला है। पुलिस ने परीक्षा केंद्र के बाहर एक युवक को यहाँ पर परीक्षा दे रही उसकी बहन को गिरफ्तार कर लिया है। उसी को लेकर नीचे जानकारी लिखी है कि चंपा अग्रवाल इंटर कॉलेज प्रवेश द्वार पर पकड़े गए युवक व्हाट्सएप पर मिले प्रश्नों के अन्य नंबरों के माध्यम से भेजा गया था। मामले को लेकर डाइट प्रधानाचार्य की ओर से यहाँ पर जो रिपोर्ट है परीक्षा नियंत्रक को भेजी जा चुकी है और पेपर को निरस्त करने का जो फैसला होगा वो परीक्षा नियंत्रक के माध्यम से किया जाएगा। आसान भाषा में समझें तो पेपर आउट हुआ है, ऐसी जानकारी यहाँ पे प्रधानाचार्य की तरफ से तो मानी गई है। अब पीएनपी मानेगी कि नहीं ये बाद में पता चलेगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।